नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? तो यस, आए हैं फिर से एक नए कंसेप्ट के साथ। तो लास्ट टाइम मैंने आप लोगों को टाइम एंड वर्क के पूरे complete type of questions, complete type of part clear करके दिए थे। दोस्तों इस वीडियो में हम बात करेंगे एक और बेहतरीन कंसेप्ट, कंसेप्चुअल टॉपिक की, that is profit and loss. ठीक है, तो इसके अंदर मैं आप लोगों को Profit & Loss से जुड़े हुए कंप्लीट कंसेप्ट, कंप्लीट पार्ट को कवर करूंगा। तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को करिएगा सब्सक्राइब, ताकि आने वाले और भी धमाकेदार वीडियोस आपको यहाँ इस चैनल पे मिल सके। ठीक है, यस, थोड़ा सा इनकंसिस्टेंट है because I am working on the totally new content. ठीक है, तो क्योंकि मैं बिल्कुल नए और फ्रेश क्वेश्चंस के साथ आप लोगों के साथ जुड़ रहा हूं, तो थोड़ा सा समय उसको हमारे को बनाने में लग रहा है। ठीक है बच्चे, लेकिन जबरदस्त कॉन्सेप्ट के साथ, जबरदस्त टाइप ऑफ क्वेश्चंस के साथ मैं आप लोगों के साथ जुड़ूंगा। दोस्तों मैं आपको इतनी गारंटी देता हूं, अगर आप ये कंसेप्चुअल पार्ट कवर कर लोगे, आपको उस टॉपिक में कुछ और अलग रेफर करने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी। ठीक है, तो दोस्तों शुरू करते हैं इसी जोश, इसी जज्बे के साथ Profit & Loss का पूरा कंप्लीट कंसेप्ट विद मी। ठीक है, तो दोस्तों Apti Academy हमारा एक ऑफलाइन कोचिंग है जो कि पुणे में एस्टेब्लिश्ड है। अगर आप जुड़ना चाहते हैं banking exams, R B I grade B exams और SSC CGL Exams के लिए, तो हमारी ऑफलाइन क्लासेस को पुणे में ज्वाइन कर सकते हैं। ये हमारा कॉन्टैक्ट डिटेल है। तो जो भी स्टूडेंट है जो बिल्कुल डिटेल से, बिल्कुल तसल्ली से, एक एक बेसिक चीज से लेके एडवांस लेवल तक पढ़ना चाह रहा है, सीखना चाह रहा है, definitely you can refer our classes. तो दोस्तों बात करेंगे सबसे पहले Profit & Loss के कंसेप्ट के ऊपर। तो दोस्तों जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि ये मैंने कुछ टाइप लिखे हैं जिसके अंदर हम बात करेंगे कि किस प्रकार के क्वेश्चन Profit & Loss में पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले मैं आप लोगों के साथ डिस्कस करूंगा आज के इस वीडियो, जिसके वीडियो में जो कि होगा totally depends on basic concept of profit and loss. ठीक है, तो Profit & Loss बना किस कंसेप्ट के ऊपर है वो पूरा इन डिटेल कंसेप्ट मैं आज आप लोगों के साथ डिस्कस करने जाऊंगा। ठीक है, उसके बाद टू आर्टिकल बेस्ड क्वेश्चंस। कई बार क्या होता है, आजकल मैक्सिमम क्वेश्चन, चाहे वो प्रीलिम एग्जाम हो चाहे मेंस एग्जाम हो, दो आर्टिकल के ऊपर बेस्ड क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। दो आर्टिकल का मतलब ये होता है कि जैसे आपके पास ए आर्टिकल बी आर्टिकल है, एक को प्रॉफिट पे बेचा, दूसरे को लॉस पे बेचा, तो उनके कुछ information regarding their prices would be unknown, उसके ऊपर आपके सवाल बनेंगे। ओवरऑल प्रॉफिट, ओवरऑल लॉस के ऊपर सवाल बनते हैं। कभी सेलिंग प्राइस और कॉस्ट प्राइस के बीच में रिलेट किया जाता है। तो बहुत ही जबरदस्त कंसेप्ट है, बहुत ही प्यारे सवाल इस कंसेप्ट पे पूछे जाते हैं। तीसरा सवाल, जो तीसरा कंसेप्ट है हमारा, वो है डिस्काउंट बेस्ड क्वेश्चंस का। तो इस टाइप में मैं आपको डिस्काउंट के ऊपर आधारित क्वेश्चंस करवाऊंगा। डिस्काउंट के ऊपर आधारित क्वेश्चन से मतलब है हमारा कि किस तरह से डिस्काउंट के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन बनेंगे। Discount is a very very important concept, important term in the profit and loss context. ठीक है, तो ये किस तरह से रिलेट करेगी कॉस्ट प्राइस से, सेलिंग प्राइस से और मार्क प्राइस से, वो तीनों चीजें मैं आपको इस तरह के सवालों में सिखाऊंगा, क्योंकि आजकल ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस डिस्काउंट, प्रॉफिट परसेंटेज, इनके कॉम्बिनेशन पे पूछे जाते हैं।
उसके बाद फ्री आर्टिकल बेस्ड कंसेप्ट, तो फ्री आर्टिकल बेस्ड कंसेप्ट भी हम डिस्कस करेंगे। फ्री आर्टिकल देना, क्योंकि आप कई बार आप जैसे शॉपिंग वगैरह करने जाते होंगे तो वहां आप देखेंगे कि यार एक आर्टिकल मतलब दस मतलब दो शर्ट खरीदी एक शर्ट फ्री, चार शर्ट खरीदे तीन शर्ट फ्री, इस तरह के आपने बहुत बार <clears throat> marketing gimmick देखे होंगे। तो वो किस तरह से आपके डिस्काउंट या प्रॉफिट में बदलाव करते हैं वो हम सीखेंगे। उसके बाद पांचवें वीडियो में मैं आपको बताऊंगा केसलेट और डी आई के ऊपर बेस्ड कुछ डिस्काउंट और प्रॉफिट बेस्ड क्वेश्चन। आजकल दोस्तों आपको पता होगा I B P S P O mains और S B I P O mains ज्यादा करके Profit & Loss के ऊपर बहुत बार डी आई बना के पूछते हैं, ठीक है। पिछले कुछ समय से क्लरिकल मेंस में भी Profit & Loss के ऊपर डी आई और केसलेट पूछे गए हैं। तो इस पांचवें पार्ट में मैं आप लोगों को कंप्लीट डी आई या केसलेट किस तरह से बनती है, कैसे उनको अप्रोच किया जाता है, वो सब मैं वन बाय वन करके सिखाऊंगा। इसके बाद छठा और इंपॉर्टेंट टाइप है डिसऑनेस्ट शॉपकीपर के ऊपर बेस्ड क्वेश्चन, ठीक है। तो कई बार क्या होता है, दुकानदार बहुत शातिर रहता है जो कि खरीदी के साथ, मतलब जब आप कोई कस्टमर वहां पहुंचता है तो उसमें कुछ खरीदी करता है तो उसके साथ वो चीटिंग कर लेता है, तो उसकी चीटिंग में उसको क्या प्रॉफिट हो रहा है उसके ऊपर सवाल कैसे बनते हैं वो हम डिस्कस करेंगे। और उसके बाद लास्ट में वेरिएबल बेस्ड क्वेश्चंस जो कि मेंस पैटर्न के ऊपर आधारित होंगे एंड the data sufficiency, ठीक है दोस्तों। तो बहुत अच्छे से बहुत डिटेल में इस टॉपिक को हम कवर करेंगे। तो जी हाँ, पहला टाइप आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं basic concept of profit and loss, ठीक है। तो Profit & Loss का कंसेप्ट बना कैसे है, क्या क्या चीजें हैं जिसके ऊपर हमें ध्यान देना है, वो मैं वन बाय वन करके आपके साथ डिस्कस करूंगा। तो दोस्तों सबसे पहले सबसे जरूरी चीज आपको समझने की जो होती है Profit & Loss में, वो होते हैं इसके टाइप ऑफ प्राइसेस। तो दोस्तों cost price is the most important price जिसके ऊपर ये कंसेप्ट टिका रहता है। कॉस्ट का मतलब होता है एक्सपेंसेस ऑफ the seller, ठीक है ना। तो जो भी सेलर खर्चे करेगा वो सारे कुछ चीजें कॉस्ट में इंक्लूड हो जाएंगी, ठीक है। उसी प्रकार से सेलिंग प्राइस, सेलिंग प्राइस वो प्राइस है जिसके ऊपर सेलर जो है आर्टिकल कस्टमर को सेल करेगा, ठीक है। तो ये कहलाती है सेलिंग प्राइस। और उसी प्रकार से मार्क प्राइस, मार्क प्राइस को हम कहते हैं डिजायर्ड सेलिंग प्राइस, यानी जितने में आप बेचना चाहते हो, यानी कस्ट दुकानदार या सेलर जो है जितने रुपए पे बेचना चाहता है वो मार्क प्राइस कहलाता है, ठीक है। जैसे आप नॉर्मल किसी परचून शॉप में कोई सामान खरीदने जाते हो, वहां पे हर प्रोडक्ट पे एक एम आर पी लिखा रहता है, तो M R P is called as a marked price, क्योंकि दुकानदार या जो सेलर है वो उतने रुपए पे उस चीज को बेचना चाहता है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि वो उसकी कॉस्ट हो गई, वो उसमें कॉस्ट में अपना मार्जिन जोड़ के वो एम आर पी रखता है। इसलिए कहते भी हैं जागो ग्राहक जागो की आपने ऐड देखी होगी दूरदर्शन वगैरह पे, और आजकल कभी कभी टी वी वगैरह में आपने देखा होगा, वहां कहते हैं आप एम आर पी पे बार्गेन कर सकते हो, because दुकानदार अपना प्रॉफिट मार्जिन उसमें ऐड करता है, तो वहां से जो बार्गेन करते हैं उसके डिस्काउंट कहते हैं, ठीक है। तो ये तीनों प्राइसेस होते हैं बच्चों, इन तीनों के बीच में जो रिलेशन होता है वो Profit & Loss के थ्रू हम सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस का जो डिफरेंस होता है इसी को हम कहते हैं प्रॉफिट और लॉस।
ठीक है, यानी कॉस्ट और सेलिंग के बीच का जो डिफरेंस होगा that would be called as profit होने वाला है या लॉस। तो अगर आपका सेलिंग प्राइस कॉस्ट से ज्यादा होगा तो इस केस में आपको प्रॉफिट रहता है, लेकिन अगर आपका सेलिंग प्राइस कॉस्ट प्राइस से कम होगा तो उस कॉस्ट उस कंडीशन में आपको नुकसान यानी कि लॉस रहता है। एंड कॉस्ट और एम आर पी के बीच का जो डिफरेंस होता है उसे हम कहते हैं मार्कअप, यानी कॉस्ट को कितना बढ़ाया जाएगा to decide the marked price. ठीक है, तो ये दुकानदार अपना मैक्सिमाइज प्रॉफिट कर रहा है, मार्कअप कहलाता है। ठीक है, मार्कअप को हम प्रॉफिट विदाउट डिस्काउंट भी कहते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट टर्म रहती है। तो मार्कअप जो होता है इसे प्रॉफिट विदाउट डिस्काउंट भी कहा जाता है। उसी प्रकार से सेलिंग प्राइस और मार्क प्राइस का जो डिफरेंस होता है उसको हम डिस्काउंट कहते हैं। ठीक है ना, तो discount is a difference between selling price and the mark price, profit is the difference between cost price and the selling price, and markup is the difference between mark price and the cost price. ठीक है प्यारे बच्चों, तो ये बेसिक हमारे लॉजिक्स रहते हैं, ये तीनों की नॉलेज, ये प्राइसेस की नॉलेज आपको किसी भी मोमेंट रहनी चाहिए। ठीक है, तो इसके साथ ही एक और इंपॉर्टेंट कंसेप्ट रहता है जो हम डिस्कस करेंगे कि कैसे हम इनको रिलेट करते हैं। तो दोस्तों ये बहुत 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 इंपॉर्टेंट कंसेप्ट रहता है कि markup is equal to profit plus discount, यानी आपका जो मार्कअप रहेगा वो प्रॉफिट और डिस्काउंट के बराबर होता है इन अ रुपीज, यानी अमाउंट फॉर्मेट में। क्लियर? एक एग्जांपल के जरिए आपको मैं क्लियर करता हूं। मान लीजिए एक आर्टिकल है जिसका आपका कॉस्ट दो सौ रुपए का है, your cost price is two hundred, और दुकानदार जो है इसको चार सौ रुपए में बेचना चाहता है, your mark price is four hundred. ठीक है, यानी आपने मार्कअप कितने का किया होगा, दो सौ रुपए का किया होगा। उसके बाद कोई कस्टमर आया लेकिन वो चार सौ में खरीद ही नहीं रहा। ठीक है, वो कह रहा है यार मेरे पास तो तीन सौ चालीस रुपए हैं, इतने में बेचते हो तो मैं ले लेता हूं। तो दुकानदार के मन में आता है कि यार मैंने दो सौ का मार्कअप तो किया ही है, तीन सौ चालीस फिर भी मेरी कॉस्ट से काफी ऊपर है, तो चलो तीन सौ चालीस रुपए में मैं ये खरीद लेता हूं। ठीक है, तो यानी इस केस में क्या हुआ, आपकी जो कॉस्ट थी दो सौ रुपए थी, आपका मार्क प्राइस चार सौ था और बिका कितने में, तीन सौ चालीस में। तो इस कंडीशन में आपका जो डिस्काउंट रहा साठ रुपए का रहा, क्योंकि चार सौ की चीज आपने तीन सौ चालीस में बेची है, तो आपने कितने का डिस्काउंट दिया, साठ रुपए का। तो इस कंडीशन में आपको जो प्रॉफिट हुआ है वो हुआ है वन फोर्टी रुपीज का। तो अगर आप नोटिस करेंगे मार्कअप क्या रहा, प्रॉफिट प्लस डिस्काउंट, यानी आप जितना ज्यादा डिस्काउंट दोगे आपका प्रॉफिट उतना कम होता चला जाएगा। तो जितने रुपए से आप डिस्काउंट बढ़ाते हो उतने रुपए से ही आपका प्रॉफिट वैल्यू कम होता चला जाता है। तो that's why ये इंपॉर्टेंट कंसेप्ट बनता है कि markup is equal to profit plus discount. ठीक है प्यारे बच्चों, तो ये चीज थोड़ी सी ध्यान दीजिएगा। देखिए, एक तो डिस्काउंट बढ़ाने से सेलिंग प्राइस घटेगा, तो जितने रुपए से सेलिंग प्राइस घटेगा उतने रुपए से प्रॉफिट भी घटेगा। तो ये सारी चीजें आपस में इंटरलिंक्ड होती हैं।
और एग्जाम के अंदर बैंक एग्जाम की खासियत है वो इन रिलेशन को एक्सप्लॉइट करता है इन दी एग्जामिनेशंस। प्रीलिम्स का एक क्वेश्चन हो चाहे मेंस लेवल का क्वेश्चन हो, मैं आपको इसके ऊपर सवाल भी करवाऊंगा, ठीक है। तो ये बातों पे थोड़ा थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। आगे जब मैं आपको हाई लेवल के क्वेश्चंस, जब मैं आपको छठे या सातवें पार्ट में बढ़िया लेवल के variable based mains pattern questions करवाऊंगा तो वहां पे मैं आपको इन चीजों का इंपैक्ट भी समझाऊंगा कि कैसे इस पे पड़ता है, ठीक है। और हाँ, अभी भी कुछ सवाल हम लेंगे इस वीडियो में भी, तो आपको इन रिलेशंस के ऊपर बहुत क्लियर रहना है, ठीक है प्यारे बच्चों। उसके बाद एक बेसिक डिटेल हमें काम आती है, selling price is equal to hundred plus profit percent of C P. तो याद रखिए दोस्तों, अगर वो आपको प्रॉफिट परसेंट अननोन दे दे, यानी कह दे कि एक्स परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है या एक्स प्लस फाइव परसेंट का प्रॉफिट हो रहा है, लॉस हो रहा है वाई परसेंट का हो रहा है, तो जब आपको परसेंटेज वेरिएबल में दिया जाता है तो हम इस अप्रोच का इस्तेमाल करते हैं। अगर प्रॉफिट परसेंट को मतलब एक्स वेरिएबल में दे रहा है तो याद रखिए selling price is equal to hundred plus profit percent of C P, क्योंकि profit is a positive change, इस वजह से वो हंड्रेड में ऐड हो जाता है। वैसे ही अगर आप डिस्काउंट ऑफर कर रहे हैं तो selling price would become hundred minus discount percent of mark price, ठीक है। तो ये दो बेसिक रिलेशन है। जब भी आपको प्रॉफिट परसेंट या लॉस परसेंट या डिस्काउंट परसेंट और even though markup percent X variable में दिया जाए या वाई वेरिएबल या वेरिएबल में दिया जाए कुल मिला के, तो आप इस अप्रोच का इस्तेमाल करते हैं टू फॉर्म the equation, ठीक है प्यारे बच्चों, ये ध्यान में रखिएगा। इनके ऊपर मैं सबके ऊपर आपको सवाल करवाऊंगा आने वाले वीडियोस में, ठीक है। तो ये बेसिक एप्लीकेशन है दोस्तों, अगर आप ये सीख गए आपको कभी दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। उसके बाद एक बेसिक चीज मैं थोड़ा सा आप लोगों को समझा देता हूं। देखिए प्रॉफिट परसेंट का मतलब क्या होता है, तो एक बात अच्छे से समझ लीजिएगा। प्रॉफिट परसेंट का मतलब होता है profit upon C P into hundred. क्या होता है? Profit upon C P into hundred. तो ये फॉर्मूला बनता कैसे है, मैं आपको थोड़ा सा आइडिया देना चाहूंगा। देखिए परसेंटेज का एक थंब रूल होता है, वो ये होता है कि जिस वैल्यू को हम प्रॉफिट परसेंट में कन्वर्ट करना चाहते हैं उसको रखते हैं न्यूमरेटर में, और जिस वैल्यू से हम कंपेयर करते हैं वो रखते हैं हम डिनोमिनेटर में। तो प्रॉफिट हमेशा कॉस्ट पे कैलकुलेट किया जाता है क्योंकि वो कांस्टेंट रहती है। सेलिंग प्राइस डिस्काउंट की वजह से चेंज हो सकता है, तो that's why cost के ऊपर ये कैलकुलेशन की जाती है। क्लियर? तो profit upon C P into hundred याद रखिएगा। तो ये रटने की जरूरत ना पड़े इसलिए मैं आपको समझा के दे रहा हूं। उसी प्रकार से डिस्काउंट परसेंट, तो डिस्काउंट परसेंट रहता है discount upon mark price into hundred. ठीक है प्यारे बच्चों, तो बहुत बार हम इन अप्रोचेस का इस्तेमाल करेंगे। क्या होता है दोस्तों, प्रॉफिट परसेंट जो होता है, प्रॉफिट जो होता है it's a difference value of cost and the selling price. तो अगर आपको प्रॉफिट परसेंट दिया जाए तो आप सेलिंग प्राइस और कॉस्ट प्राइस में रेशियो एस्टैब्लिश कर सकते हैं, ठीक है। इसलिए ये इंपॉर्टेंट परसेंटेज रहते हैं, ठीक है। तो ये चीज हमेशा याद रखिएगा बच्चों, ठीक है ना। इसके ऊपर मैं कुछ एग्जाम्पल भी आपको करवाता हूं। वैसे ही डिस्काउंट परसेंट अगर दिया जाए तो डिस्काउंट जो होता है सेलिंग प्राइस और एम आर पी का डिफरेंस होता है।
तो इस वजह से अगर आपको डिस्काउंट परसेंट दिया जा रहा है तो आप सेलिंग प्राइस और एम आर पी के बीच में रेशियो एस्टैब्लिश कर सकते हो। तो थ्रू प्रॉफिट परसेंट आप रेशियो एस्टैब्लिश कर सकते हो कॉस्ट और सेलिंग प्राइस के बीच, और डिस्काउंट परसेंट से आप रेशियो एस्टैब्लिश कर सकते हो सेलिंग प्राइस और मार्क प्राइस के बीच। उसी प्रकार से मार्कअप परसेंट अगर दिया जाए तो उसके थ्रू मैं रेशियो एस्टैब्लिश कर सकता हूं मार्क प्राइस और कॉस्ट प्राइस का, याद रखिएगा, ठीक है। मार्क प्राइस भी उसी प्रकार से कॉस्ट पे कैलकुलेट किया जाता है। क्यों? क्योंकि मार्क प्राइस का मैंने बताया था, mark price is basically profit without discount, यानी अगर आप डिस्काउंट नहीं देंगे तो यानी आपका मार्क प्राइस ही सेलिंग प्राइस बन जाएगा और आपका मार्कअप ही आपका प्रॉफिट बन जाएगा। और प्रॉफिट किस पे कैलकुलेट होता है? कॉस्ट पे ही होता है, ठीक है प्यारे बच्चों। तो ये ध्यान में रखिएगा, ये रिलेशन आपका Profit & Loss मैक्सिमम इसी रिलेशन पे टिका रहता है, ठीक है। चाहे आप प्री लेवल में स्पीड लेना चाहें या आप मेंस लेवल के कंसेप्चुअल क्वेश्चंस की इक्वेशन फॉर्मेशन करना चाहें, वहां पे ये रिलेशन आपको बहुत हेल्प करेगा, ठीक है। तो जो बच्चे नए हैं इस रिलेशन को बहुत अच्छे से समझने की कोशिश कीजिएगा, ठीक है। सवालों के जरिए और क्लियर करूंगा ताकि आप इन चीजों को प्रैक्टिकली अप्लाई कर सकें, ठीक है प्यारे बच्चों। एक एग्जाम्पल मैं देना चाहूंगा ताकि आप कंसेप्ट को डिटेल में जान जाएं। मान लीजिए आपको कहा जा रहा है कि एक दुकानदार जो है अपने आर्टिकल को बीस परसेंट प्रॉफिट पे बेचता है और उसके मतलब वो उसी आर्टिकल पे पच्चीस परसेंट का डिस्काउंट भी देता है। तो बताइए अगर वो कोई डिस्काउंट ऑफर ना करे, यानी no discount is offered, then what would be the profit percent? यानी basically they are asking about the markup percent. यानी अगर आपको बीस परसेंट का प्रॉफिट देना है और डिस्काउंट पच्चीस परसेंट का दिया जा रहा है तो आपको बताना है कि अगर कोई डिस्काउंट ऑफर ना किया जाए तो प्रॉफिट परसेंट क्या रहेगा, यानी मार्कअप आपको निकालना है। तो एक बात याद रखिए, जैसे मैंने अभी कहा प्रॉफिट अगर परसेंट में दिया गया है तो आप इससे कॉस्ट और सेलिंग प्राइस का रेशियो एस्टैब्लिश कर सकते हैं। कैसे? देखिए ट्वेंटी परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू रहता है मेरे बच्चों वन फिफ्थ, और उसी प्रकार से ट्वेंटी फाइव परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू रहता है वन फोर्थ। तो मैंने अभी आपको बताया था प्रॉफिट परसेंट बेसिकली होता क्या है, तो that is profit upon C P. यानी अगर मेरा कॉस्ट पांच रुपए का है then my profit will be one rupee, then my selling price would be six, correct. यानी मेरे कॉस्ट और सेलिंग प्राइस का रेशियो निकल के आएगा that would be five raise to six. ये बात क्लियर रही। उसी प्रकार से डिस्काउंट आपका ट्वेंटी फाइव परसेंट है तो इसकी फ्रैक्शन वैल्यू रहती है मेरे बच्चों वन फोर्थ। तो यानी अगर मेरा डिस्काउंट एक रुपए का दिया जा रहा है then my mark price will be four, then in that case my selling will be three. तो यानी the ratio between mark price and the selling price would be four raise to three. तो होता क्या है, दोनों कंडीशंस में सेलिंग प्राइस सेम होना चाहिए, it's a common price.
तो इसको हम डबल कर देंगे, तो डबल करने से ये आठ बनेगा, ये छह बन जाएगा। यानी अगर मेरा कॉस्ट पांच रुपए का है then my selling price would be eight, यानी इस कंडीशन में मेरा मार्कअप क्या आएगा, थ्री, और मार्कअप कॉस्ट पे कैलकुलेट किया जाता है यानी थ्री फिफ्थ, थ्री फिफ्थ की परसेंट वैल्यू रहती है साठ परसेंट, यानी कि प्रॉफिट विदाउट डिस्काउंट जो मेरा निकल के आएगा, यानी मार्कअप जो निकल के आएगा उसका आंसर रहेगा सिक्सटी परसेंट। समझ में आई अप्रोच? इस प्रकार के क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में दिए जाते हैं, बहुत बार। आप याद रखिए, अगर प्रॉफिट परसेंट और डिस्काउंट परसेंट आपको दिया जा रहा है तो प्रॉफिट परसेंट रिलेट करेगा कॉस्ट और सेलिंग प्राइस के बीच, और डिस्काउंट परसेंट रिलेट करेगा मार्क प्राइस और सेलिंग प्राइस के बीच। अगर आपने ये बात दिमाग में फिक्स कर ली है तो आप इस प्रकार के क्वेश्चन बहुत आराम से छुड़ा सकते हो। ठीक है, एक और एग्जाम्पल के जरिए समझाने की कोशिश करता हूं, ट्राई करिएगा। मान लीजिए आपको प्रॉफिट दिया जा रहा है suppose thirty three point three three percent और वहीं पे आपकी डिस्काउंट वैल्यू दी जा रही है फोर्टी परसेंट। ठीक है, तो बताइएगा इसका मार्कअप परसेंटेज क्या रहेगा। ठीक है दोस्तों, ये मैं आप लोगों को होमवर्क का क्वेश्चन दे रहा हूं, तो जो भी बच्चे लेक्चर को बहुत ईमानदारी से फॉलो कर रहे हैं, इस सवाल का जवाब आप मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। ठीक है, क्लियर? सवाल क्या है, अगर एक आर्टिकल को बेचने पे thirty three point three three percent का प्रॉफिट हो रहा है और आपने उस पर डिस्काउंट ऑफर किया है चालीस परसेंट का, तो आपका मार्कअप परसेंट क्या होगा? अगर ये कंसेप्ट आपको वाकई में क्लिक हुआ है तो इस सवाल का जवाब आप लोग मुझे कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। ठीक है प्यारे बच्चों, आगे बढ़ते हैं फुर्सत से क्या सीखना है। देखिए, यूजुअली प्रॉफिट जो होता है वो कैलकुलेट किया जाता है कॉस्ट प्राइस के ऊपर। तो सवाल को पढ़ेंगे, ये कहते हैं if there is a twenty percent profit on cost price of an article, यानी एक आर्टिकल को बेचने पे प्रॉफिट कितने का हो रहा है, ट्वेंटी परसेंट, और प्रॉफिट किस पे कैलकुलेट हुआ है, कॉस्ट पे। तो अगर कुछ ना भी लिखे तो प्रॉफिट हमेशा कॉस्ट पे ही कैलकुलेट होता है। अब ये सवाल पूछ क्या रहा है, वो कह रहा है then percent of profit calculated on its selling price is. तो आपको प्रॉफिट परसेंट ही बताना है, बट किस पे कैलकुलेट होना चाहिए, सेलिंग प्राइस पे। यानी आप प्रॉफिट को सेलिंग प्राइस से कंपेयर करना चाह रहे हैं। ठीक है, ये सवाल बड़ा आसान है, बट बहुत बार जो नए बच्चे होते हैं, जो फ्रेशर बच्चे हैं, जो पहली बार बैंक एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, या इवन दो वो बच्चे जो दे तो चुके हैं एग्जाम बट उनका कंसेप्ट उतना क्लियर नहीं है, वो इस प्रकार की लैंग्वेज में फंस जाते हैं। याद रखिए दोस्तों, कोई भी चीज परसेंटेज में दी जाए, चाहे वो प्रॉफिट एंड लॉस का कंडीशन हो, मिक्सचर एलिगेशन का टॉपिक हो, एस आई सी आई का टॉपिक हो, कोई भी प्रकार का टॉपिक हो, एक बात हमेशा याद रखिए, जब भी वैल्यू परसेंट में दी जाती है, परसेंट हमेशा किसी ना किसी से कंपेयर किया जाता है। यूजुअली प्रॉफिट परसेंट जो होता है वो कॉस्ट पे कैलकुलेट होता है, लेकिन वो आपसे प्रॉफिट परसेंट तो मांग रहे हैं, बट किस पे कैलकुलेट करने को कह रहे हैं, सेलिंग प्राइस पे। ठीक है, तो आपका प्रॉफिट परसेंट कितना है बच्चे, ट्वेंटी परसेंट है। तो ट्वेंटी परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू क्या होगी, वन फिफ्थ। यानी अगर मेरा प्रॉफिट एक रुपए का हो रहा है then my cost price will be five rupee, यानी मेरा सेलिंग प्राइस क्या रहेगा मेरे बच्चे, छह रुपए का रहेगा।
और वो आपसे जानना चाह रहे हैं कि प्रॉफिट परसेंट सेलिंग प्राइस पे कितना होगा। तो प्रॉफिट अभी भी एक ही रहेगा and my selling will be six. तो वन बाई सिक्स मेरा फ्रैक्शन वैल्यू है, वन बाई सिक्स का परसेंटेज में कन्वर्जन रहता है मेरे बच्चों sixteen point six six percent, यानी सोलह पॉइंट छह छह परसेंट का वैल्यू निकल के आएगा। Is that okay? तो sixteen point six six percent would be my right answer. Clear रहा प्यारे बच्चों? तो इस प्रकार से इन क्वेश्चंस को अप्रोच किया जाता है। क्वेश्चन बहुत प्यारा है, ये सवाल कई बार प्रीलिम्स वगैरह में क्लर्क लेवल पे पूछे भी जाते हैं, ठीक है। तो इस कंसेप्ट को याद रखिएगा, और ये जरूरी नहीं है कि इसके ऊपर डायरेक्ट क्वेश्चन आए, क्या पता किसी ये बेहतर सवाल का या मेंस लेवल के सवाल का क्वेश्चन का एक पार्ट भी बन के आ जाता है। बहुत बार वो profit percent on selling price दे देता है क्वेश्चन में, क्वेश्चन को घुमाने के लिए, ठीक है। तो you have to be alert while solving this kind of questions. Okay प्यारे बच्चों, बहुत शानदार, आगे बढ़ते हैं। अब मेरी बात को इसमें कंसेप्ट को थोड़ा सा इन्वॉल्व करूंगा दोस्तों, बहुत अच्छे से इस सवाल को समझना। वो कहते हैं कि a loss of nineteen percent gets converted into a profit of seventeen percent, यानी एक आर्टिकल को बेचने पे पहले नुकसान हो रहा था उन्नीस प्रतिशत का, अब वो प्रॉफिट में बदल गया है सत्रह प्रतिशत के। कब? When the selling price is increased by rupee one sixty, यानी आपने अपने सेलिंग प्राइस को कितने से बढ़ा दिया, वन सिक्सटी टू रुपी से बढ़ा दिया। So find the cost of the article, यानी आपको कॉस्ट बताना है। अब दोस्तों इस सवाल का पहले कंसेप्ट क्या होता है वो मैं आपको थोड़ा सा समझा देता हूं। एक बात याद रखिएगा दोस्तों, इस कंडीशन में आप सेलिंग प्राइस में चेंज कर रहे हो, मानते हो? तो एक बात याद रखिए, अगर सेलिंग प्राइस को जितने रुपए से बढ़ाया जाता है, हाँ जी, अगर आप सेलिंग प्राइस को अगर आप एक्स रुपए से बढ़ाते हैं, रुपी एक्स से इंक्रीज किया जाता है, याद रखिएगा सेम वैल्यू से आपका प्रॉफिट भी बढ़ जाएगा, ठीक है ना। वो सारा का सारा चेंज आपके प्रॉफिट में चला जाएगा। क्लियर? ऐसा क्यों होता है मैं आपको समझाता हूं। मान लीजिए एक आर्टिकल आपने खरीदा जिसका कॉस्ट अस्सी रुपए था और आप उसको सौ रुपए में बेच रहे हैं, तो इस कंडीशन में आपका प्रॉफिट क्या रहा, बीस रुपए। अब आप क्या करते हैं, आप सेलिंग प्राइस को इंक्रीज कर देते हैं, सपोज एक सौ बीस रुपए कर दिया, तो आपने सेलिंग प्राइस को कितने से बढ़ाया, बीस रुपए से, तो अब आपका प्रॉफिट क्या बन गया, नया प्रॉफिट चालीस रुपए, तो कितने से बढ़ गया, ये भी बीस रुपए से बढ़ गया। क्लियर? तो सेलिंग प्राइस आपने बीस रुपए से बढ़ाया तो प्रॉफिट भी आपका बीस रुपए से बढ़ गया, करेक्ट है। मान लो आप अपना सेलिंग प्राइस डेढ़ सौ रुपए कर देते, वन फिफ्टी, तो इस कंडीशन में आपका प्रॉफिट देखिए एक्चुअल कंडीशन से पचास रुपए बढ़ गया। अब आपका प्रॉफिट वैल्यू भी सत्तर रुपए हो गया, तो बीस रुपए से ये सत्तर हो गया, तो ये भी पचास रुपए बढ़ गया। आई बात समझ में? तो ये बात हमेशा याद रखिएगा, अगर कॉस्ट को बिना चेंज किए सेलिंग प्राइस को बढ़ाया जा रहा है, वो सारा चेंज प्रॉफिट में चला जाएगा।
क्लियर? तो यानी आपने सेलिंग प्राइस में कितने रुपए से चेंज किया है बच्चे? एक सौ बासठ रुपए से। तो यानी आपका प्रॉफिट भी एक सौ बासठ रुपए से बढ़ा होगा। अब प्रॉफिट में चेंज कितने का आया है? तो पहले आपको नुकसान हो रहा था उन्नीस परसेंट का और अब आप प्रॉफिट कमा रहे हो सत्रह परसेंट का। तो ये चेंज किस पे होगा? देखिए दोस्तों, लॉस और प्रॉफिट दोनों कॉस्ट पे कैलकुलेट किए जाते हैं, यानी इनका कंपैरिजन पॉइंट सेम है, तो आप डायरेक्टली इन परसेंटेजेस को ऐड या सब्ट्रैक्ट कर सकते हो। तो यहां पे ये परसेंट ऐड होगा, कैसे? क्योंकि आप पहले उन्नीस परसेंट के नुकसान पे थे, फिर आप सत्रह परसेंट के प्रॉफिट पे चले गए। नुकसान यानी लॉस माइनस यानी नेगेटिव चेंज वैल्यू होती है, और प्रॉफिट जो होता है वो पॉजिटिव चेंज होता है। तो नेगेटिव से पॉजिटिव में चले गए हो, तो चेंज कितने का आया बच्चे मेरे? छत्तीस परसेंट का। समझ गए? तो यानी आपके प्रॉफिट में परसेंटेज वाइज क्या बदलाव आया है? छत्तीस परसेंट। और वो किसके बराबर है बच्चे? एक सौ बासठ के, क्योंकि आपने सेलिंग प्राइस एक सौ बासठ रुपए बढ़ाया था तो उसमें से ही आपका प्रॉफिट भी चेंज हुआ होगा। तो परसेंटेज वाइज चेंज आया छत्तीस परसेंट का और रुपीज वाइज चेंज आया एक सौ बासठ रुपए का। तो छत्तीस परसेंट एक सौ बासठ के बराबर है। तो वो कहता है हंड्रेड परसेंट यानी कॉस्ट कितना होगा। सॉल्व करेंगे, अट्ठारह से ये कट होगा दो बार, अट्ठारह से ये जाएगा नौ बार, दो से हंड्रेड कट हो जाएगा आपका पचास बार, फिफ्टी इंटू नाइन यानी कि four fifty rupees. Is that okay? तो यस, हमारा आंसर हमारे सामने आ जाता है, that is four fifty rupees. समझ में आई ये बात? I hope ये कंसेप्ट क्लियर रहा होगा। तो बहुत प्यारा कंसेप्ट है, ये कंसेप्ट के ऊपर बहुत बार सवाल बनते हैं और अलग अलग लैंग्वेजेस में सवाल बनते हैं, ठीक है। क्वेश्चन की लैंग्वेज पूरी तरह से बदल दी जाती है, आपको पता भी नहीं चलेगा ये कंसेप्ट लग रहा है। इसीलिए कंसेप्ट की जो एप्लीकेशन है वो बहुत स्ट्रॉन्ग चाहिए। तो याद रखना बच्चों, जितने रुपए से सेलिंग प्राइस को बढ़ाया या घटाया जाएगा उतने ही रुपए से प्रॉफिट और लॉस में चेंज होगा। कंडीशन है कि कॉस्ट सेम रहना चाहिए, कॉस्ट चेंज होगा तो फिर इंपैक्ट बदलेगा, ठीक है प्यारे बच्चों। तो मजेदार कंसेप्ट है, बनने लायक कंसेप्ट है। अब ये सवाल देखिए, है तो बहुत सीधा सा छोटा सा सवाल, लेकिन अगेन इंपैक्ट बहुत जबरदस्त है। क्या कहता है ये? कहता है if the selling price doubles, यानी अगर आप सेलिंग प्राइस को डबल कर दें तो आपका प्रॉफिट तीन गुना हो जाता है, then profit becomes three times. So find the actual profit percent. बहुत प्यारा सवाल है, कम से कम इंफॉर्मेशन देके ज्यादा से ज्यादा चीज पूछी गई है। अब देखिए इस सवाल में वो आपसे क्या मांग रहा है, एक्चुअल प्रॉफिट परसेंट। आपको याद होगा प्रॉफिट परसेंट किस पे कैलकुलेट किया जाता है, profit upon C P into hundred, correct? हाँ जी, तो प्रॉफिट जो है सीपी के ऊपर कैलकुलेट किया जाता है, यानी profit upon C P will be the thing, ठीक है। अब ध्यान से समझना जो मैं कहने जा रहा हूं, गौर से सुनिएगा। तो प्रॉफिट अपॉन सीपी यानी आपको कॉस्ट रिक्वायर्ड होगा। अब एक बात बताइए, इसमें कॉस्ट के बारे में तो कुछ बात ही नहीं की, ये तो कहता है सेलिंग प्राइस को डबल किया प्रॉफिट ट्रिपल हो गया, कॉस्ट तो है ही नहीं, तो ये निकालना पड़ेगा आपको रिलेशन के थ्रू, ठीक है। तो इसके दो तरीके होते हैं, मैं दोनों सिखाऊंगा आपको, बेसिक लॉजिक से भी सिखाता हूं और एक डायरेक्ट वे से सिखाता हूं। पहले बेसिक से समझते हैं, जो बच्चे नए होंगे, जो बच्चे मेथड से जाना प्रेफर करते हैं, उनका ये अप्रोच जनरली रहता है। दोस्तों याद रखिएगा, एक बात समझ लेना, तो यानी कि selling price minus cost price will be equal to profit, ये बेसिक लॉजिक रहता है। सेलिंग प्राइस कॉस्ट प्राइस से ज्यादा होगा तभी प्रॉफिट होता है, यानी selling price minus cost price would be equal to profit, ये बात क्लियर है। अब ये भाई हमारा कहता है कि सेलिंग प्राइस को डबल कर दिया, यानी टू एस पी कर दिया, कॉस्ट को वही रखा, then your profit become three times, correct है? हाँ जी, आपने सेलिंग प्राइस को डबल कर दिया यानी टू एस पी, कॉस्ट वही रखा, कॉस्ट में चेंज नहीं हो रहा है, and your profit will become three times. Clear है ये इक्वेशन? हम्म अब ध्यान से देखिए, लीनियर इक्वेशन होगी जहां पे तीन वेरिएबल्स हैं, एस पी, सी पी और पी। तो एक काम करते हैं, सी पी को हटा देते हैं क्योंकि दोनों तीनों इक्वेशंस में इसकी वैल्यू सेम आ रही है, हटा दीजिए, हटा दें, या फिर आप डायरेक्ट प्रॉफिट और सी पी में रिलेट कर सकते हो, ठीक है। बट I would suggest कि पहले हम सी पी को निकाल देते हैं। कैसे होगा? ये माइनस करेंगे, ये प्लस करेंगे, ये माइनस करेंगे, तो इससे क्या होगा, कॉस्ट कॉस्ट कैंसिल हो जाएगी, कॉस्ट माइनस में कॉस्ट प्लस में कैंसिल आउट, तो two S P minus S P will be S P, three P minus P will be equal to two P. ये बात समझ में आई? यानी एस पी का जो वैल्यू है वो टू पी के बराबर होगा, ठीक है। तो एक काम करते हैं, हम एस पी की जगह टू पी को रिप्लेस कर देते हैं। Can we do that? यानी two P minus C P is equal to profit. तो एक काम करते हैं, पी को यहां भेज देते हैं, सी पी को लेफ्ट में वापस राइट में भेज देते हैं, तो two P minus P will become P and that is equal to C P. तो हमारा निष्कर्ष ये निकल के आया इस लीनियर के जरिए कि हमारा जो प्रॉफिट वैल्यू है वो हमारे कॉस्ट के बराबर रहेगा। So profit would be equal to C P. ये बात क्लियर हो गई। और अगर प्रॉफिट और सी पी बराबर हैं, तो अगर मैं इसको बदलना चाहता हूं, they are equal, तो यानी मेरा प्रॉफिट परसेंट हंड्रेड परसेंट आ जाएगा, यानी सी ऑप्शन। ये बात समझ में आई क्या? हम्म तो ये बिल्कुल बेसिक लॉजिक से मैंने बताया है इसका एप्लीकेशन, ठीक है। अब मैं आपको डायरेक्ट कंसेप्चुअल तरीके से बताता हूं, नंबर्स के जरिए समझाता हूं, ठीक है। बहुत सारे बच्चे इसको समझ जाते हैं, लेकिन बहुत सारे बच्चे ऐसे भी होते हैं जो इक्वेशन फॉर्मेशन को अवॉइड करना चाहते हैं, तो उनके लिए मैं आपको नंबर्स के साथ ये वैल्यू समझाता हूं। तो ये हमारा भाई कहता है कि आपने सेलिंग प्राइस को डबल कर दिया, तो एक काम करते हैं, मैं ओरिजिनल सेलिंग प्राइस को सौ रुपए मान लूं, तो जब मैं सेलिंग प्राइस को डबल करूंगा तो यानी मेरा नया सेलिंग प्राइस दो सौ रुपए हो जाएगा। ये बात करेक्ट है क्या? हाँ जी, यानी आपके सेलिंग प्राइस में सौ रुपए का इंक्रीज हुआ, यस और नो?
हम्म और मैंने अभी आपको पिछले सवाल में कहा, अगर आप कॉस्ट को बिना चेंज किए सेलिंग प्राइस को बढ़ाओगे तो आपका प्रॉफिट भी सेम वैल्यू से बढ़ेगा। तो यानी अगर मेरा सेलिंग प्राइस सौ है तो नया सेलिंग प्राइस दो सौ हो गया, डबल हो गया, तो यानी मेरा सेलिंग प्राइस बढ़ा कितने से, हंड्रेड रुपीज से, तो मेरा प्रॉफिट भी सौ रुपए से बढ़ेगा। ये बात क्लियर है। अब आपका प्रॉफिट जो है वो ट्रिपल हो गया, तो यानी अगर आपका पहले प्रॉफिट एक्स था तो अब आपका नया प्रॉफिट क्या बन गया, थ्री एक्स। तो प्रॉफिट में क्या चेंज है, एक्स से थ्री एक्स हो गया, कितने का इंक्रीमेंट आया, टू एक्स का, और ये टू एक्स किसके बराबर है, सौ के, यानी एक्स का वैल्यू पचास है। यानी अगर मेरा सेलिंग प्राइस हंड्रेड है then my profit would be fifty rupees. Clear हो गया। तो ओरिजिनल प्रॉफिट निकालना है तो ओरिजिनल सेलिंग सौ मान लिया और ओरिजिनल प्रॉफिट पचास मान लिया, तो यानी सौ रुपए में बेचने पे पचास का प्रॉफिट हो रहा है, यानी cost also will be fifty ना, तो कॉस्ट भी पचास प्रॉफिट भी पचास, तो यानी सेलिंग सौ। तो इस कंडीशन में आपका profit percentage fifty upon fifty into hundred, so बात खत्म। तो यस, आपका आंसर निकल के आएगा हंड्रेड परसेंट यानी सौ प्रतिशत। समझ में आ गया है क्या? जल्दी से प्लीज मुझे बताइएगा। हम्म तो बहुत प्यारा सवाल है, ठीक है। ये सवाल आपको एग्जाम में, मॉक्स वगैरह में सब जगह दिखाई देगा, तो बहुत बढ़िया और बेहतरीन सवाल है। क्लियर रहा? हाँ जी प्यारे बच्चों, I hope you are getting this concept. चलिए शाबाश, एक और सवाल की तरफ बढ़ते हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही प्यारा सवाल है, ध्यान से समझिएगा दोस्तों। आज मैं पूरा कंसेप्ट बताने की कोशिश कर रहा हूं, ठीक है। तो बहुत बेसिक और बेहतरीन सवाल आएंगे, लेकिन यस एग्जाम में ये सवाल परेशान कर सकते हैं अगर आपका कंसेप्ट अधूरा रहा तो। अब ये सवाल देखिए क्या कह रहा है। ये कह रहा है a man sells an article at a loss of twenty percent. तो एक दुकानदार जो है एक आर्टिकल को बीस प्रतिशत के नुकसान पे बेचेगा। क्लियर है? हम्म तो इसमें दो तरीके हैं दोस्तों, दोनों बताऊंगा, समझिएगा, ठीक है। तो देखिए ट्वेंटी परसेंट का नुकसान हो रहा है, तो मैंने आपको कहा था प्रॉफिट परसेंट दिया जाए या लॉस परसेंट दिया जाए, उससे हम कॉस्ट और सेलिंग का रेशियो बना देते हैं, हाँ या ना। तो एक काम करिए, कॉस्ट प्राइस और सेलिंग प्राइस का रेशियो, ट्वेंटी परसेंट का नुकसान हो रहा है, यानी अगर मैं कॉस्ट को मतलब वन फिफ्थ यानी पांच लेता हूं, then my selling will be four, correct है, because twenty percent का फ्रैक्शन वैल्यू रहता है मेरे बच्चों one fifth, twenty percent is equal to one fifth, सही बात है। तो अगर मेरा कॉस्ट पांच होगा then my selling will be four, क्योंकि एक रुपए का नुकसान हो रहा है आपको। अब ये कहता है had he bought at twenty five percent more, यानी वो कहता है कि आप अपनी कॉस्ट को पच्चीस परसेंट बढ़ा दीजिए, तो ऐसा करने से आपका जो एंड सेलिंग प्राइस जो है वो पैंतालीस रुपए कम कर दे, यानी वो दोनों में चेंज करवा रहा है। अभी तक अभी तक हमने क्या देखा था, केवल सेलिंग प्राइस में चेंज कर रहा था, अब वो कॉस्ट को भी चेंज करने को कह रहा है और सेलिंग को भी कम करने को कह रहा है, ठीक है।
ध्यान से पकड़ेंगे इस बात को। तो वो कहता है he would have made a loss of forty percent. तो ऐसा करने से उसको नुकसान होगा, कितने का नुकसान होगा? चालीस प्रतिशत का। तो एक काम करते हैं, अगर उसको नई कंडीशन में चालीस परसेंट का नुकसान हो रहा है, सुनिएगा इस बात को, तो C P two and S P two, clear है। अब वो कॉस्ट बढ़ाने को कह रहा है आपको one fourth twenty five percent, लेकिन ये नंबर चार से तो जाता नहीं है। तो एक काम करते हैं, मैं इसको बीस और इसको सोलह ले लेता हूं। ट्वेंटी का one fourth twenty five percent है ना, तो ट्वेंटी का वन फोर्थ पांच होगा, यानी नई कॉस्ट को मैं पच्चीस ले लूं, हाँ, और इसका जो नुकसान हो रहा है वो फोर्टी परसेंट का हो रहा है, तो ट्वेंटी फाइव का फोर्टी परसेंट यानी टू फिफ्थ, यानी दस रुपए का नुकसान हो गया। हम्म तो यानी इसका सेलिंग प्राइस आ जाएगा पंद्रह रुपए। ये बात समझ में आई है क्या? ये पूरा मैं रेशियो में ले चला हूं। क्या किया है फिर से बताता हूं। ये कहता है एक भाई है हमारा जो ट्वेंटी परसेंट के नुकसान पे एक आर्टिकल बेच रहा है। ट्वेंटी परसेंट नुकसान का मतलब होता है कॉस्ट और सेलिंग का रेशियो पांच अनुपात चार। फिर ये कहता है वो कॉस्ट को ट्वेंटी फाइव परसेंट बढ़ाएगा। ट्वेंटी फाइव परसेंट का मतलब होता है वन फोर्थ, बट कॉस्ट, ये जो कॉस्ट है ये चार से तो जा ही नहीं रही है। तो एक काम करते हैं, इन दोनों को मैंने चार गुना कर दिया, ये रेशियो हटा देता हूं, तो यानी the cost and selling price का रेशियो आ गया ट्वेंटी एंड सिक्सटीन। तो ट्वेंटी का वन फोर्थ यानी पांच होता है, यानी अब वो अपनी कॉस्ट प्राइस को क्या कर दे, पच्चीस। वो कहता है ऐसा करने पे उसको नुकसान होगा चालीस परसेंट का। तो भैया पच्चीस का चालीस परसेंट, तो चालीस परसेंट होता है मेरे बच्चों टू फिफ्थ, तो पच्चीस का चालीस परसेंट अगर आप निकालिएगा तो ये आएगा दस, यानी इसको दस रुपए का नुकसान हो रहा है, यानी सेलिंग प्राइस क्या आएगी, पंद्रह रुपए। अब एक बात देखिए, सेलिंग प्राइस का रेशियो हमारे दोनों का क्या आ रहा है, सोलह और पंद्रह, यानी सेलिंग प्राइस में अकॉर्डिंग टू our ratio एक रुपए की कमी आ रही है, और एक्चुअल सवाल में ये जो कमी आई है पैंतालीस रुपए की आई है, यानी मेरा कॉमन फैक्टर रहेगा फोर्टी फाइव। तो फोर्टी फाइव इंटू ट्वेंटी यानी नौ सौ, फोर्टी फाइव इंटू सिक्सटीन तो सोलह पंजे अस्सी, जीरो आठ कैरी, सोलह इंटू चार चौसठ और आठ बहत्तर, सेवन ट्वेंटी। पैंतीस इंटू पैंतालीस तो पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, बारह कैरी, सौ और बारह यानी वन वन टू फाइव। पंद्रह इंटू पैंतालीस तो पंद्रह पंजे पचहत्तर, सात कैरी, सिक्स सेवन फाइव। समझ में आया मेरे बच्चों? हाँ, तो इसके चारों प्राइसेस निकाल दिए। अब जो मांग रहा है वो टिक कर दो। वो कह रहा है find the cost price of the article, तो नया नया नहीं पुराना जो ओरिजिनल कॉस्ट प्राइस है, क्योंकि ये इफ लगा के दे रहा है। बहुत बच्चे इस बात से भी कंफ्यूज होते हैं कि सर नया बताएं, क्योंकि दो कॉस्ट निकल रहे हैं, कौन सा कॉस्ट? तो भैया ओरिजिनल कॉस्ट, क्योंकि ये इफ लगा के दे रहा है, यानी ये चेंज हुआ नहीं है, अज्यूम किया गया है, ठीक है ना। तो नया प्राइस मांगेगा तो लिखेगा find out the new price, नहीं तो ये लिख रहा है केवल कॉस्ट प्राइस, यानी they are talking about the original price. तो हमारा आंसर इसमें आ जाएगा बच्चे नौ सौ।
मजा आया कि नहीं? पूरा का पूरा सवाल हमने रेशियो से बना दिया है, कोई एक्स मानना नहीं पड़ा, कोई वाई मानना नहीं पड़ा। इसका दूसरा तरीका भी होता है, बहुत ट्रेडिशनल वे है, आप ये भी लगा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। जैसे मेरा कॉस्ट प्राइस, तो नुकसान कितने का हो रहा है मेरे भाई को, बीस परसेंट का, यानी अगर ये सौ रुपए में कोई चीज खरीदता है तो इसका नुकसान होगा अस्सी रुपए का। यही होता है, सौ मान लिया जाता है, बचपन में कहा है कि भैया अगर नुकसान हो रहा है या प्रॉफिट हो रहा है तो सौ मान लीजिए कॉस्ट को, तो कॉस्ट को सौ मान लिया जाए तो selling will be eighty, correct है। अब ये कहता है वो अपना कॉस्ट पच्चीस परसेंट बढ़ाएगा, तो यानी आपका नया कॉस्ट क्या आ जाएगा वन ट्वेंटी फाइव, क्योंकि हंड्रेड का twenty five percent is twenty five only, तो यानी his new cost will be one twenty five. और ऐसा करने पे उसको चालीस प्रतिशत का नुकसान होगा, तो एक सौ पच्चीस का चालीस परसेंट तो यानी two fifth of one twenty five ले डालिए, पच्चीस दूनी पचास, यानी इसका सेलिंग प्राइस निकल के आएगा पचहत्तर रुपए। तो ये भी एक तरीका है। यहाँ पे हम रेशियो ना लेते हुए वैल्यूज ले रहे हैं, सौ अज्यूम करके मैंने बना दिया, जो बचपन में आपने सीखा था। ये भी गलत नहीं है, ये भी कोई कंफ्यूजिंग नहीं है, सिंपल है। तो देखिए सेलिंग प्राइस में हमारी कमी कितने की आ रही है, अस्सी से पचहत्तर की आ रही है, यानी अजम्पशन वाइज ये पांच रुपए की कमी आ रही है, लेकिन एक्चुअल कमी पैंतालीस रुपए की थी, यानी कॉमन फैक्टर आएगा नाइन, तो सबको नौ से मल्टीप्लाई करिए, तो यानी आपकी ओरिजिनल कॉस्ट आ जाएगी नौ सौ रुपए। तो आंसर वही है। हाँ जी, तो ये दोनों प्रकार हैं, ठीक है। ये ऊपर वाला जो बताया मैंने, ये हमारा लेटेस्ट तरीका होता है जिससे हम ज्यादा करके प्रॉफिट एंड लॉस में इस्तेमाल करते हैं रेशियो मेथड के जरिए, ठीक है। क्लियर, कोई ट्रिक नहीं, प्लेन कंसेप्चुअल कंसेप्ट है, ठीक है। I hope ये आप लोगों को समझा हो। ग्रेट, आगे बढ़ते हैं। एक और मजेदार सवाल है दोस्तों, इसी कंसेप्ट के ऊपर है। ये कहता है a table is sold at a profit of thirty percent. तो एक टेबल को बेचने पे तीस प्रतिशत का प्रॉफिट हो रहा है, ठीक है। तो प्रॉफिट अगर थर्टी परसेंट है तो यानी कॉस्ट और सेलिंग प्राइस का रेशियो क्या निकलेगा, टेन रेस टू थर्टीन, क्योंकि थर्टी परसेंट की फ्रैक्शन वैल्यू होती है मेरे बच्चों थ्री बाई टेन। क्लियर। अब आप चाह चाहेंगे कि सर ये फ्रैक्शन वैल्यू कैसे याद की जाती है, तो दोस्तों मेरा एक पुराना वीडियो है, इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, ठीक है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने फ्रैक्शन कन्वर्जन का एक लिंक दिया है, तो वहां से ये वीडियो जरूर देख लीजिएगा। जो बच्चे नए हैं स्पेसिफिकली, जो पुराने हैं, जो कई साल से तैयारी कर रहे हैं, कुछ समय से पढ़ रहे हैं, उनको पता होता है, लेकिन जो नए बच्चे आते हैं जिनको फ्रैक्शन कन्वर्जन याद नहीं है कि भाई पच्चीस परसेंट को वन फोर्थ कहेंगे, ट्वेंटी परसेंट को वन फिफ्थ कहेंगे, फोर्टी परसेंट टू फिफ्थ होगा, fourteen point two eight one by seven होगा, क्योंकि प्रॉफिट एंड लॉस में ये फ्रैक्शन कन्वर्जन बहुत क्लियर होना चाहिए, तभी आप जल्दी जल्दी रेशियो एस्टैब्लिश कर पाओगे, नहीं तो रेशियो कंसेप्ट आपको बहुत परेशान करेगा, ठीक है। तो वापस से आते हैं कंसेप्ट के ऊपर। ये कहता है एक टेबल है जिसको बेचा गया है तीस प्रतिशत के प्रॉफिट में। तीस परसेंट प्रॉफिट होने का मतलब होता है थ्री बाई टेन। तो अगर मेरा कॉस्ट दस रुपए है तो मुझे तीन रुपए का प्रॉफिट होगा, यानी my selling will be thirteen rupees. Clear हो गया। अब ये कहता है if the cost and the selling price both are reduced by rupee two fifty, यानी दोनों को ही ढाई सौ रुपए से कम किया गया, कॉस्ट को भी और सेलिंग को भी। एक बात याद रखिएगा दोस्तों, अगर आप कॉस्ट और सेलिंग दोनों को सेम वैल्यू से बढ़ाते हो या घटाते हो यानी आपने कॉस्ट भी ढाई सौ रुपए घटाया और सेलिंग भी ढाई सौ रुपए घटाया, तो इसका इंपैक्ट ये होता है कि प्रॉफिट will remain same. हाँ जी, अगर आप कॉस्ट और सेलिंग प्राइस में सेम चेंज करते हो तो इस केस में आपका प्रॉफिट जो है वो वही रह जाएगा, यानी सेम रहेगा। तो इस कंडीशन में आपका प्रॉफिट क्या था मेरे बच्चे, तीन रुपए का था। अब ऐसा करने से उसको नुक्स प्रॉफिट कितने का हो रहा है, चालीस परसेंट का। तो चालीस परसेंट का फ्रैक्शन वैल्यू क्या होगा मेरे बच्चों, तो यानी फाइव रेज टू सेवन। तो इस कंडीशन में आपका प्रॉफिट दो रुपए हो रहा है। तो हमारा कंसेप्ट ये कहता है कि प्रॉफिट सेम होना चाहिए था। अगर ये तीन है तो ये दो है, तो ये दोनों को बराबर बनाइए। तो कुछ भी नहीं, बराबर बनाने के लिए इस पूरी इक्वेशन को डबल और इस पूरी इक्वेशन को ट्रिपल कर देते हैं। समझ में आई ये बात? तो डबल करने से आपका कॉस्ट क्या बन गया मेरे बच्चों, बीस और छब्बीस, और ये ट्रिपल कर देने से आपका कॉस्ट क्या बन गया, पंद्रह और इक्कीस। सही है। तो बीस से पंद्रह यानी कॉस्ट में रिडक्शन कितने का आया, पांच रुपए का आया एज पर my assumption. लेकिन एक्चुअल रिडक्शन आपने कितने का किया था, ढाई सौ का किया था। यानी कहने की बात यह है पांच ढाई सौ के बराबर है, यानी वन पचास के बराबर होगा। तो पचास से सबको मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो कॉस्ट बीस इंटू पचास यानी हजार रुपए आ जाएगी। तो कॉस्ट ऑफ the table, तो फाइंड the cost price पूछ रहा है, तो यानी आपकी cost of the table would be like हजार रुपए, थाउजेंड रुपीज। हाँ जी, तो बहुत प्यारा कंसेप्ट है, रेशियो से पूरा बन गया। ये क्यों बन पाया, इसका रीजन समझा देता हूं। ये रेशियो से इसलिए बन पाया क्योंकि आपने सेलिंग प्राइस और कॉस्ट प्राइस दोनों को सेम वैल्यू से घटाया था। तो कॉस्ट और सेलिंग को सेम वैल्यू से घटाने या बढ़ाने पे प्रॉफिट वुड रिमेन सेम, याद रखिएगा। ठीक है बच्चे, नेक्स्ट अगला दोस्तों, अच्छे अच्छे कंसेप्ट बता रहा हूं with the perfect solution of this. यहां क्या हो रहा है, ये भी उसी प्रकार का सवाल है, बट यहां पे क्या चेंज है मैं आपको बताता हूं। ये कहता है a book is sold at a profit of thirty three point three three percent. तो एक किताब को बेचा गया कितने प्रॉफिट पे, वन थर्ड के प्रॉफिट पे। फ्रैक्शन कन्वर्जन, हाँ बच्चों, thirty three point three three percent यानी वन थर्ड। तो यानी अगर मेरा कॉस्ट प्राइस तीन रुपए है then my selling will be four. Clear है? अब ये भाई क्या कहता है कि आपने अपनी कॉस्ट और सेलिंग प्राइस दोनों को बढ़ाया है by rupee sixty and rupee one eighty respective. तो यहां पे क्या हो रहा है, आप यहां पे भी कॉस्ट और सेलिंग को चेंज कर रहे हो बट अलग अलग वैल्यू से, तो इससे प्रॉफिट में अलग बदलाव आएगा। तो पकड़ लीजिए, तो कॉस्ट को कितना बढ़ाया जा रहा है, तो अगर कॉस्ट को थ्री एक्स मान लो तो नया कॉस्ट साठ रुपए plus three x plus sixty हो गया। सेलिंग प्राइस अगर फोर एक्स मान लें तो यहाँ पे वन एटी हो गया, four x plus one eighty, ये बात सही है। तो ये आपका नया कॉस्ट, ये आपका नया सेलिंग। और अब ऐसा करने से आपको प्रॉफिट कितने का हो रहा है, sixty six point six six percent का, यानी sixty six point six six percent का फ्रैक्शन वैल्यू रहता है मेरे बच्चों टू थर्ड। यानी अगर मेरा कॉस्ट तीन है then my selling will be five. ठीक हो गया, क्रॉस करेंगे So three से ये कट होगा, थ्री टाइम्स सिक्सटी जाएगा ट्वेंटी टाइम्स, पांच क्रॉस हो जाएगा। तो इक्वेशन आएगी five x plus hundred is equal to four x plus one eighty. तो x यहां भेजूंगा, हंड्रेड यहां भेजूंगा, तो x का वैल्यू निकल के आएगा eighty. So value for x would be eighty rupees. तो अगर x का वैल्यू एटी रख देंगे तो हमारे पास ओरिजिनल कॉस्ट आ जाएगा। तो थ्री एक्स यानी थ्री इंटू एटी, तो यानी original cost will be like two forty. समझ में आ रही है मेरे बच्चों? हाँ जी। तो ये भी पूरी तरह से रेशियो के अंदर हमने बना दिया है। तो बहुत मजेदार कंसेप्ट है, थोड़ी इक्वेशन फॉर्मेशन इसमें जरूर हो रही है, लेकिन डुएबल इक्वेशन है। यहाँ क्या हो रहा था, कॉस्ट और सेलिंग दोनों को बदला जा रहा था और दोनों को अलग अलग रुपए में बदला गया था, तो डेफिनेटली प्रॉफिट भी चेंज हो जाएगा। तो ये अप्रोच हम यहाँ पे अप्लाई करेंगे, ठीक है। क्लियर है बच्चों? हाँ जी। इसका एक और तरीका होता है, वो भी मैं आप लोगों को थोड़ा बता देता हूं अगर आपको कंफर्टेबल लगे तो, ठीक है, क्योंकि ये अप्रोच आपको इक्वेशन फॉर्मेशन में काम आती है। सुनना मेरी बात को। देखिए, आपको पहले प्रॉफिट कितना हो रहा था, वन थर्ड, <clears throat> तो यानी मैं कॉस्ट को थ्री एक्स और सेलिंग प्राइस को फोर एक्स ले लेता हूं, then my profit will be x. Clear है? थ्री एक्स का कॉस्ट है, सेलिंग प्राइस फोर एक्स का है, then my profit will be x, correct. अब आप क्या कर रहे हो, कॉस्ट को बढ़ा रहे हो साठ रुपए और सेलिंग बढ़ा रहे हो एक सौ अस्सी, यानी आपका जो प्रॉफिट है वो वन ट्वेंटी से बढ़ जाएगा, यानी your new profit will be x plus one twenty. Clear है? और आपकी कॉस्ट भी बढ़ रही है, थ्री एक्स प्लस सिक्सटी हो रही है। हाँ, तो आप डायरेक्ट इन दोनों में रेशियो एस्टेब्लिश कर दो, because your profit is two third, यानी अगर मेरी कॉस्ट थ्री है then my profit will be two. तो सेम ही बात होती है, आप ये भी लगा सकते थे। तो दो यहां भेजेंगे, तीन यहां, तीन से ये कट जाना है, दो से ये निकल के आएगा two x plus forty is equal to x plus one twenty. तो फिर से x की वैल्यू अस्सी ही निकल के आती है। क्लियर है बच्चे? Is it okay? Is this clear? तो x की वैल्यू अस्सी यहां रख देंगे तो कॉस्ट निकल के आना है टू फोर्टी। तो बस आपको जहां कंफर्टेबल लगे आप लगाइए, कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ता हूं, अगला ये क्वेश्चन भी बड़ा इंटरेस्टिंग है। यहाँ पे दो आर्टिकल को यूज कर रहा है, बट थोड़ा इजी कंसेप्ट है, इसको सीख लेते हैं, ठीक है। ये कहता है a trader sells a pot at a profit of thirty percent. तो एक दुकानदार एक पॉट को सेल करेगा तीस परसेंट के प्रॉफिट पे और एक वास सेल करेगा बीस परसेंट के लॉस पे, ठीक है। तो यानी पॉट पे प्रॉफिट हो रहा है तीस प्रतिशत का और वास सेल किया जा रहा है बीस परसेंट के लॉस के ऊपर। But on the whole he earns rupee two fifty.
बट ओवरऑल उसको प्रॉफिट होगा कितने का, दो सौ पचास रुपए का। तो दोस्तों ये जो कंडीशन होती है, जैसे दो आर्टिकल हैं, एक को प्रॉफिट पे बेचा, एक को लॉस पे बेचा और ओवरऑल आपको प्रॉफिट हो रहा है, तो याद रखिए इस केस में प्रॉफिट की वैल्यू लॉस से बड़ी होगी, यानी profit minus loss is equal to two fifty. तो ये एक लीनियर इक्वेशन को लीड करता है, क्योंकि ना तो मुझे पॉट का कॉस्ट मालूम है ना ही मुझे वास का कॉस्ट मालूम है। क्लियर? दो वेरिएबल अननोन रहेंगे, it will lead to the linear equation. ठीक रहा, आगे बढ़ेंगे। फिर ये कहता है if you sell the pot a loss of twenty percent, तो पॉट पे अगर बीस परसेंट का नुकसान हो जाए और वास पे हमें थर्टी परसेंट का प्रॉफिट हो जाए। क्लियर? तब उल्टा हो रहा है, पॉट पे अब नुकसान हो रहा है बीस परसेंट का और वास पे प्रॉफिट हो रहा है तीस परसेंट का। Then he neither gains nor loses, यानी ना तो उसको प्रॉफिट होगा ना गेन होगा ना लॉस होगा। तो गेन और लॉस नहीं हो रहा है, यानी इस कंडीशन में profit would be equal to loss, यानी प्रॉफिट की वैल्यू लॉस के बराबर होगी। जी हाँ, तो देखिए लॉस किस पे हुआ था, पॉट पे, तो इसको मैं ऐसा लिख सकता हूं twenty percent of pot, pot को मैं पी से डिनोट करूंगा, and thirty percent of profit on vase, यानी थर्टी परसेंट ऑफ वास। तो इससे बेनिफिट ये होता है कि मुझे इससे दोनों के कॉस्ट का रेशियो मिल जाएगा। जैसे P upon V, V को मैं यहां भेज देता हूं, तो P upon V will be equal to three by two, क्योंकि देखिए जीरो से जीरो कटने वाला है, परसेंट से परसेंट कटने वाला है, V को यहां भेजिए, दो को यहां भेजिए, तो यानी पॉट और वास दोनों की कॉस्ट का रेशियो आ जाएगा थ्री अनुपात three raise to two. Clear है बच्चों? तो एक काम करते हैं, क्यों ना मैं पॉट की कॉस्ट को तीन सौ रुपए मान लूं, वहीं पे मैं वास की कॉस्ट को दो सौ रुपए मान लूं, सही है। अब शुरुआत की कंडीशन देखिए, ये कहता है पॉट पे आपको तीस परसेंट का प्रॉफिट हो रहा था, तो पॉट की कॉस्ट अगर तीन सौ रुपए है तो इस पे तीस परसेंट का प्रॉफिट यानी नब्बे रुपए का प्रॉफिट। वहीं पे वास पे आपको बीस परसेंट का लॉस हो रहा है, तो दो सौ का बीस परसेंट बोले तो चालीस रुपए का नुकसान, बट ओवरऑल ट्रांजेक्शन पचास रुपए के प्रॉफिट पे हो रही है। तो एज पर my assumption मेरा प्रॉफिट पचास रुपए आ रहा है, लेकिन एक्चुअल प्रॉफिट कितना था टू फिफ्टी, तो यानी fifty is equal to two fifty, तो कितना गुना हो रहा है, पांच गुना। तो यानी आप अपने हर प्राइस को पांच गुना कर दीजिए, ठीक है। तो पॉट का कॉस्ट भी पांच गुना हो जाएगा, तो पॉट की असली कॉस्ट आ जाएगी पंद्रह सौ और वास की असली कॉस्ट आ जाएगी हजार रुपए। तो अब ये किसकी कॉस्ट मांग रहा है आपसे, तो कॉस्ट ऑफ the pot बताइए, तो यानी पंद्रह सौ रुपए, फिफ्टीन हंड्रेड। समझ में आया क्या? हाँ जी, तो पॉट का असली कॉस्ट निकल के आ जाएगा, यानी ओरिजिनल कॉस्ट आ जाएगा दोस्तों फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज। क्लियर है क्या ये आपको? जल्दी से क्लियर करें, बताएं हमें। Is that fine to everyone? Hmm, I hope ये सबको क्लियर रहा होगा। बहुत प्यारा सवाल है, ठीक है। हम इक्वेशन फॉर्मेशन में नहीं गए। आप चाहते हैं कि इक्वेशन फॉर्मेशन कैसे होती है तो वो भी मैं आपको सिखा देता हूं, ठीक है। कैसे होगा ध्यान से सुन लीजिएगा। देखिए ये कहता है trader sell a pot at a profit of thirty percent and vase at a loss of twenty percent, he earns overall rupee two fifty. तो फिफ्टी रुपी का प्रॉफिट हो रहा है, नहीं प्रॉफिट की वैल्यू लॉस से ज्यादा होगी, तो प्रॉफिट किस पे हुआ है, पॉट पे। तो इसका इक्वेशन फॉर्मेशन ऐसा होगा मेरे बच्चों, thirty percent of P minus twenty percent of V, सही है, and that is equal to two fifty. उसके बाद ये कहता है if you sell the pot at a loss of twenty percent, यानी पॉट पे बीस परसेंट का नुकसान हो जाए, यानी twenty percent of P is equal to thirty percent of V. Clear हुआ? हम्म तो इससे मुझे अगर देखें तो जीरो से ये जीरो कैंसिल, दो इधर भेज देता हूं, तो P का वैल्यू, अभी हमें वास की वैल्यू चाहिए तो V का वैल्यू क्या आएगा, तो V को यहीं रखते हैं, तीन को यहां भेज देते हैं, यानी V यानी वास का वैल्यू आएगा टू थर्ड ऑफ P। इस इक्वेशन में मैं वास की वैल्यू को रिप्लेस कर दूंगा by two third of P से, कर दें तो कर दीजिए। तो ये इक्वेशन आपकी बनी रहेगी thirty percent of P minus twenty percent of two third of P and that is equal to two fifty. ठीक है बच्चों, अभी तीन टू बाई थ्री यहां मल्टीप्लाई होगा, it will become forty by three. तो सॉल्व कर दीजिए। हाँ जी, तो थर्टी, तो P common ले लेता हूं मेरे बच्चे, तो अंदर क्या रह जाएगा परसेंट, परसेंट भी कॉमन ले लेता हूं, यानी P by hundred. अभी thirty minus forty by three आ जाएगा, सही बात है, twenty into two by three यानी forty by three and that is equal to two five zero. सही है बच्चों, सॉल्व it. तो थर्टी माइनस, तो थर्टी थ्री is ninety, ninety minus forty यानी फिफ्टी बाई थ्री बन जाएगा। ये इक्वेशन हमारी बनेगी P by hundred into fifty by three and that is equal to two fifty. Solve it. पचास से ढाई सौ चला जाएगा पांच बार, पांच दिए पंद्रह इंटू सौ, यानी पॉट का वैल्यू आ गया पंद्रह सौ। ये इक्वेशन फॉर्मेशन है बच्चों। हम्म बट प्रॉब्लम क्या होता है, दिक्कत कुछ नहीं है, ये भी ठीक प्रोसेस है, लेकिन समय ले लेगा इतना सारा लिखना करना, अंडरस्टैंडिंग थोड़ी सी मतलब बढ़ाने के लिए तो बेहतर होता है ऊपर वाला भाई। इससे आप बिल्कुल बिंदास दोनों के कॉस्ट में रिलेशन निकालो। लेकिन ये तरीका तब सक्सेसफुल है जब वो आपको एक condition no profit no loss की दे रहा है, जैसे ये, समझे। अगर ये नो प्रॉफिट नो लॉस की कंडीशन नहीं देता, ये भी एक और ओवरऑल वैल्यू में प्रॉफिट या लॉस दे रहा होता, फिर प्रॉपर लीनियर ही बनता, जैसे ये बना था। ठीक है, तो ये चीजों का थोड़ा सा ध्यान रखना होता है while solving the profit and loss. ठीक है, क्लियर है?
I hope ये चीज समझ में आई होगी। वेरी गुड, आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल मजेदार सवाल, इसको ध्यान से समझ लीजिएगा। ये पैटर्न बहुत बार एग्जाम्स में पूछा गया है। क्या है? Profit earned by selling an article for rupee one zero six zero is twenty percent more than the loss incurred by selling the article for rupee nine fifty. यानी एक आर्टिकल है जिसको एक हजार साठ रुपए में बेचेंगे तो नो प्रॉफिट होगा, और अगर उसी आर्टिकल को साढ़े नौ सौ रुपए में बेचेंगे तो लॉस होगा, लेकिन प्रॉफिट जो हो रहा था वो लॉस से बीस परसेंट ज्यादा होगा। ठीक है। At what price should the article be sold to earn twenty percent of profit? बहुत प्यारा सवाल, और ये मेंस वगैरह में, clerical mains, S B I clerk mains, I B P S clerk mains में कई बार पूछा गया है। वैल्यू बदलता है, थोड़ी लैंग्वेज ट्विस्ट करता है, बट ये सेम पैटर्न बहुत बार आया हुआ है। क्या ये पैटर्न वही है जो मैंने आपको पहले बताया था। देखिए आप नोटिस कीजिए क्या हो रहा है। पहले आप एक हजार साठ रुपए में बेच रहे हो और अब आप नौ सौ पचास रुपए में बेच रहे हो, यानी सेलिंग प्राइस चेंज हो रहा है कि नहीं, और कॉस्ट में बदलाव नहीं आ रहा। तो मैंने आपको क्या कहा था, जितने रुपए से सेलिंग प्राइस कम होगा उतने ही रुपए से प्रॉफिट भी घटेगा। अगर बढ़ाने की बात कर रहे हो, अगर सेम इंक्रीज सेलिंग प्राइस का पूरा इंक्रीज प्रॉफिट में चला जाएगा तो डिक्रीज भी तो प्रॉफिट में ही जाएगा। अगर मैं सेलिंग प्राइस को घटाऊंगा तो उतने ही रुपए से मेरा प्रॉफिट भी तो घटेगा। हाँ जी, और यहां नुकसान ये हो रहा है कि आप लॉस में ही चले जा रहे हैं। तो बेसिकली अगर आप पहली चीज समझना चाहें तो प्रॉफिट और लॉस के बीच में अनुपात क्या है, तो वो कह रहा है प्रॉफिट जो है आपका ट्वेंटी परसेंट मोर है, किससे, लॉस से। तो ट्वेंटी परसेंट मोर है, यानी इन दोनों का अनुपात छह और पांच हो गया। ट्वेंटी परसेंट ना वन फिफ्थ, तो लॉस अगर पांच है then profit is six, यानी दोनों का अनुपात आएगा सिक्स एक्स और फाइव एक्स। क्लियर है? अब प्रॉफिट में छह एक्स था और लॉस में फाइव एक्स है, तो चेंज कितने का आया? याद रखना दोस्तों, अगर प्रॉफिट से प्रॉफिट में जाते हो तो पहले भी प्रॉफिट था अब भी प्रॉफिट है तो माइनस करा जाता है। लॉस से लॉस में जाते हो तो भी माइनस किया जाता है, लेकिन प्रॉफिट से लॉस में जाते हो या लॉस से प्रॉफिट में आते हो तो प्लस होते हैं। ठीक है, पहले आप नुकसान में थे फिर प्रॉफिट में चले गए, तो पहले आपने लॉस कवर किया होगा फिर उसके ऊपर कमाया होगा ना, तो इस कंडीशन में ये चीजें ऐड हो जाती है, यानी आपके टोटल प्रॉफिट में जो चेंज आया है वो इलेवन एक्स का आया है। तो यहाँ पे चीज वन एक्स का नहीं है। बहुत सारे बच्चे गलती करते हैं, वो देखते हैं प्रॉफिट बीस परसेंट मोर था लॉस का तो चेंज एक्स का आ रहा है, तो चेंज एक्स का नहीं आ रहा बच्चे, चेंज आ रहा है इलेवन एक्स का। प्रॉफिट में जो चेंज होगा वो इलेवन एक्स का आएगा, क्योंकि पहले आप सिक्स एक्स प्रॉफिट कमा रहे थे, अब फाइव एक्स के लॉस पे हो, तो यानी सिक्स एक्स जीरो हुआ होगा, फिर जीरो से और पांच नीचे गए होंगे, तो टोटल चेंज इलेवन एक्स का हो गया। और आपके सेलिंग प्राइस में क्या चेंज आ रहा है, one zero six zero nine fifty हो गया, यानी एक सौ दस रुपए का चेंज आ रहा है। यानी आप ऐसा कह सकते हो सेफली कि eleven x is equal to one zero sorry double one zero, एक सौ दस रुपए। हाँ जी, इलेवन एक्स जो है आपका एक सौ दस रुपए के बराबर है, यानी x is equal to ten.
तो एक्स की वैल्यू टेन आ गई, यानी प्रॉफिट कितने का हो रहा था, साठ रुपए का, और लॉस कितने का हो रहा है, पचास रुपए का। तो एक हजार साठ में बेच रहे थे तो प्रॉफिट हो रहा था साठ रुपए का, यानी आपका कॉस्ट प्राइस निकल के आता है हजार रुपए। Your cost will be thousand, क्योंकि एक हजार साठ रुपए में बेचा जा रहा था, selling price was one zero six zero, then आपको प्रॉफिट हो रहा था साठ रुपए का, करेक्ट। तो इस कंडीशन में आपका कॉस्ट प्राइस निकल के आएगा एक हजार रुपए। तो वो कहता है कि अगर आपको बीस परसेंट का प्रॉफिट कमाना है तो सेलिंग प्राइस क्या होगा, तो twenty percent of hundred will be two hundred, यानी इस केस में आपका सेलिंग प्राइस होना चाहिए बारह सौ। बात खत्म। तो yes, the correct answer is one two double zero. Clear रहा बच्चे, is that okay? तो मक्खन सवाल, कंसेप्चुअल सवाल, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आज का आखिरी सवाल है, इसको अच्छे से समझ लीजिएगा। ये कहता है अ शॉपकीपर सोल्ड एक सौ बीस आर्टिकल। तो एक दुकानदार के पास टोटल एक सौ बीस आर्टिकल हैं। He sold K articles at a profit of forty percent. तो वो कुछ आर्टिकल बेच रहा है, कितने वेरिएबल यूज कर रहे हैं दोस्तों, ठीक है, कितने प्रॉफिट पे बेच रहा है, चालीस परसेंट के प्रॉफिट पे बेच रहा है, ठीक है। फिर ये कहता है कि selling price of K article was equal to the cost of ninety eight article. तो वो कह रहा है जो के आर्टिकल थे उनका जो सेलिंग प्राइस है वो अट्ठानवे आर्टिकल के कॉस्ट के बराबर होगा। फिर ये कह रहा है if he sold rest of the articles at a profit of thirty two percent, तो अगर वो बचे हुए आर्टिकल यानी के आर्टिकल बेचने के बाद जो बच गए यानी वन ट्वेंटी माइनस के, वो बत्तीस परसेंट के प्रॉफिट पे बेचेगा, तो बताइए उसको ओवरऑल क्या प्रॉफिट होगा, ठीक है। तो एक काम करते हैं, क्यों ना मैं ओरिजिनल कॉस्ट को सौ मान लूं। तो आपके पास आर्टिकल कितने हैं, एक सौ बीस है, यानी आपकी ओवरऑल कॉस्ट क्या आ गई, बारह हजार रुपए। ये बात क्लियर है। तो एक आर्टिकल का कॉस्ट अगर सौ रुपए है तो वो के आर्टिकल कितने पे बेचेगा, चालीस परसेंट के प्रॉफिट पे, यानी उसका सेलिंग प्राइस आएगा एक सौ चालीस। और बचे हुए आर्टिकल वो बत्तीस परसेंट के प्रॉफिट पे बेचेगा, यानी उसका सेलिंग प्राइस क्या आएगा, एक सौ बत्तीस। क्लियर है क्या? अब उसने कहा के आर्टिकल का जो प्राइस है वो अट्ठानवे आर्टिकल के कॉस्ट के बराबर है, तो लगाइए के आर्टिकल का सेलिंग प्राइस, तो इस, आप इसको ऐसे लिख सकते हैं एक सौ चालीस इंटू के, वो अट्ठानवे आर्टिकल के कॉस्ट के बराबर है, तो अट्ठानवे इंटू कॉस्ट, कॉस्ट को सौ मान रहा हूं, बस सॉल्व it. तो इससे आपको के का वैल्यू मिलेगा बच्चे, के का वैल्यू निकाल लेते हैं। देखिए जीरो से एक जीरो कैंसिल, चौदह से अट्ठानवे चला जाता है सात बार, यानी के की वैल्यू आ जानी है सत्तर। समझ में आया क्या? तो यानी वो सत्तर आर्टिकल एक सौ चालीस रुपए से बेचेगा, तो आर्टिकल बचे कितने, पचास, वो एक सौ बत्तीस पे बेचेगा। तो इसका ओवरऑल प्रॉफिट परसेंटेज बता दीजिए। तो सत्तर इंटू एक सौ चालीस अगर आप करिएगा नाइनटी एट हंड्रेड होगा, एक सौ बत्तीस इंटू पचास आप करिएगा ठीक है ना। तो एक सौ बत्तीस इंटू पचास अगर आप करेंगे तो पांच गुना करना है, यानी टू आधा करेंगे तो सिक्स सिक्स डबल जीरो आ जाएगा। तो यानी आपका टोटल कॉस्ट सेलिंग प्राइस क्या आ गया, डबल जीरो का डबल जीरो, छः और आठ चार, एक कैरी, नौ और छः पंद्रह और एक सोलह, one six four double zero. तो यानी आपका ओवरऑल प्रॉफिट कितना आ रहा है, बारह हजार से सोलह चार सौ गया, यानी चार चार सौ डिवाइडेड बाय बारह हजार इंटू हंड्रेड। समझ में आया क्या? दो जीरो से दो जीरो, एक जीरो से एक जीरो, चार से और कटेगा तीन बार, चार से ये जाएगा एक सौ दस। क्लियर है क्या? तो एक सौ दस बटे तीन परसेंट का प्रॉफिट होगा, यानी कि thirty six point six seven percent. बात करता हूँ, कैसा लगा सवाल ये बताइएगा। बहुत बढ़िया क्वेश्चंस थे, कंसेप्चुअल क्वेश्चन मैंने कवर किए हैं दोस्तों, ठीक है। जो बेसिक टाइप है Profit & Loss का, जो बेसिक कंसेप्ट है वो पूरा इसी के अराउंड अराउंड घूमता है, ठीक है। अभी खत्म नहीं हुआ है, ये पहला वीडियो था, इसका एक और पार्ट मैं बनाऊंगा, कल इसको अपलोड करूंगा, ठीक है। तो फॉलो करिएगा दोस्तों इस वीडियोस को, बहुत प्यारे वीडियोस बनाऊंगा मैं। पूरा Profit & Loss का कंसेप्ट पांच या छह छह या सात वीडियो की एक पूरी सीरीज आएगी, इसको ढंग से, इसको पूरी तरह से कवर कीजिएगा। और अगर आपने अभी तक टाइम एंड वर्क की वीडियो नहीं देखी है तो जाके जरूर देखिएगा प्यारे बच्चों, ठीक है। क्लियर है? तो यस, एक बार फिर से रिमाइंड कर देता हूं अबाउट our offline classes. तो जो भी बच्चे ऑफलाइन हमसे पढ़ना चाहते हैं, पुणे में हमारी ऑफलाइन क्लासेस हैं, आप बिल्कुल हमें फॉलो कर सकते हैं। वहां पे बैंकिंग एग्जाम, SSC Exams और आरबीआई ग्रेड बी, इन तीनों एग्जाम्स की पूरी प्रिपरेशन करने के लिए आप आज ही हमसे कनेक्ट हो सकते हैं, ठीक है प्यारे बच्चों। Apti Academy हमारी क्लास का नाम है और कॉल के लिए मैंने आपको ऑफिस का नंबर भी दिया है। तो अगर आप बैंकिंग, एसएससी और आरबीआई किसी भी एग्जाम की फुल्ली ऑफलाइन प्रिपरेशन चाहते हैं, डेफिनेटली कॉन्टैक्ट अस, ठीक है प्यारे बच्चों। सो धन्यवाद, बाय बाय, फिर मुलाकात होगी अगले वीडियो में, ठीक है।